हेलो एवरिवन, हेलो बच्चो, वेलकम टू ATP स्टार कोटा, कैसे हैं आप सब, होपिंग दाट आप सब बहुत बहुत अच्छे होगे तो बच्चो, जैसे कि आप सबी ने title and thumbnail में देख लिया होगा, ये वीडियो एक detailed वीडियो है regarding JE 2024 आपके सारे सवालों के जवाब मैं इसमें देने वाला हूँ Slivers Completion कब तक करना चाहिए, exam की possible dates क्या क्या हो सकती है, revision कैसे करना है, mock test कितने देने चाहिए, कब से शुरू करना चाहिए, short notes बनाने चाहिए या नहीं बनाने चाहिए, school के साथ किस तरीके से manage करें, अगर class 11 हमारा waste हुआ है, तो हम क्या करें, motivated कैसे रहें, distraction से कैसे बचें, time table कैसे बनाए, I think यहीं सवालों में से कोई ना कोई सवाल आपका जरूर होगा, है ना बच्चो, तो इस सारे सवालों के जवाब मैं इस detailed वीडियो में लेकर आया हूँ, तो पहले से बच्चो, full जोश में like कर देना भाई, है ना, क्योंकि हमारा भी motivation काफी important है, उसी से possible dates क्या है, तो बच्चो देखिए, जेही में कि अगर हम बात करें, तो जो पहला attempt है, वो हम expect कर सकते हैं कि mid January तक, यानि second week of, ये मान लीजिये, January में होने के बहुत high chances है, उसके बाद अगर second attempt की बात करें, तो again वो mid April, यानि second week of April में होने के बहुत high chances है, यो कि आप जानते ह करें बच्चो, तो जेही advance हमारा May end में होने के chance, यानि last Sunday of May में होने के बहुत high chances हैं, तो अभी साप देख सकते हो, आपका जो भी dream IIT है, जो आपका dream की बजाए aim है, जो आप सभी को achieve जरूर करना है यार, और ATP star quota team, पूरी की पूरी team आप सभी के साथ इस पूरी journey में, हम कर के रहेंगे, हम करके दिखाएंगे बच्चो, तो बात यह है कि जो भी आपका dream IIT है, आप सभी को comment section में लिखना है, कि कौन से IIT में आप जाना चाहते हो, अब देखिए, सबसे बड़ा सवाल हमारे दिवाक में यह आता है, कि can I do it, क्या मैं कर सकता हूँ, यह जो बचावा समय है, देखो बच्चो, चाहे आपका class 11 कैसा भी गया है, जैसा भी गया है, अच्छा गया है, बुरा गया है, याद रखिए, जो droppers होते हैं, ऐसे बहुत सारे droppers होते हैं, जो बारवी तक सिर्फ board level तक की थैयारी करते हैं, and within a span of 8-9 months of preparation, they crack IITJ with a good rank, तो अभी भी आप ए पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि पहले अपना level इतना करो कि selection के level तक तो पहुचो, उसके बाद फिर बात करो कि top मैं 2000 में आ सकता हूं क्या, 1000 में आ सकता हूं क्या, यानि अभी हमें अपना level उपर करना है, सीधा अगर हम Mount Everest की बात करेंगे तो हमारा confidence बढ़ने की बज़ अब हमें तैयारी पूरे जोर शोर से कर देनी चुरू कर जीए, बिकास हमारे पास time उतना भी जादा नहीं है, और अगर हम पहले attempt की बात करेंगे तो हमारे पास पूरा एक साल है, तो अब देखे इस journey के अंदर क्या-क्या होता है बच्चो, इस journey के अंदर syllabus completion से लेके, revision से यह पहचानते हैं बच्चो, कि हम कौन सी mistakes हमसे हो जाती है, आई देखते हैं, सबसे पहले worst mistake ही हो जाती है, या तो हम खुद ठीक से नहीं पढ़ते हैं, यह बहुत common mistake है, हमी ठीक से अगर नहीं पढ़ेंगे, हमी अगर distracted रहेंगे बच्चो, तो इस कारण क्या होगा, हमार confidence क्या हो जाएगा, lose हो जाएगा, कभी-कभी हमें coaching भी सही नहीं मिलती, जहां से हमें personal guidance and support नहीं मिलता, यानि lectures तो मिल जाते हैं बच्चो, लेकिन lectures के अलावा जब हमें guidance की requirement पढ़ती है, तो हमें कभी सही guidance या personal touch teacher का नहीं मिलता है, जिस कारण हमारा confidence lose होता जाता है, moral down हो एक उसके अलावा कई वार हम बहुत जादा material में भी फस जाते हैं, बहुत सारा material हम इखटा कर लेते हैं, बहुत सारी किताबों का भंडार लगा लेते हैं बच्चो, जिस कारण हमारी preparation bulls आई, यानि focused नहीं रहती है, उसके अलावा overthinking, overthinking सबसे बड़ी बिमारी आज के time मे हम जो चल रहा होता है, उस पर focus ही नहीं करते हैं, हमेशा future के बारे में सोचते रहते हैं, या बच्चो past के बारे में सोचते हैं, ये सारे blunders हैं, बहुत जारा distracted हो ना, जिसमें आप समझ रहो ना, porn, masturbation, web series, love affairs, जो भी सारे के सारे, आप जानते हो ये सारी चीजों में उसे रहेंगे, अगर हम अपनी energy down रखेंगे, coaching गलत चुनेंगे, जहाँ पर guidance नहीं है, तो बच्चो ये मान लीजिए, अगर गुरू का आपको साथ ही नहीं मिलेगा, तो कैसे काम चलेगा, तो इस साल ये प्रन कर लीजिए, कि ये गलतियां आपको minimize करनी हैं, मैं नहीं ब गलती मिर से हो गई है, मुझे नहीं करनी है, अब हमें आगे क्या करना है, तो बच्चो देखिए, पहली चीज तो ये, you have to select the right coaching, आपको सही coaching चुननी है, जहाँ पर आपको सही material मिले, credible teachers आपके हो, योगि सही teachers अगर आपको पढ़ाते हैं, और guidance भी आपको देते हैं, आपको सही guidance भी होनी चाहिए, और ऐसी coaching में आपको पढ़ना चाहिए, जहाँ पर selection ratio actual में अच्छा हो, well established हो, सालो साल से बच्चो, उसके अलावा, obviously, तो अब अगर आपने सही coaching चुन ली है, तो अब वक्त आता है, right guidance का, right, जैसे कि आपको ये दिखा रखा है, मैं खुद बच्चो को लगातार guide करता हूँ, जैसे आपके लिए मैंने वीडियो बनाया, उसके अलावा, मैं लगातार बच्चो को guidance देता हूँ, completely free of cost बच्चो, जो हमारे batches हैं, उनमें तो अलग से guidance मिलता है, आप जानते हो, one-on-one guidance होता है, वीडियो के through भी होता है, call के through भी होता है, लेकिन उसके अलावा एक telegram channel है बच्चो हमारा, description में link दिया हुआ है, उस telegram channel पे आप जाईए, और वहाँ पे मैं regularly, almost every single day, telegram channel को open भी करता हूँ, और उसके group में मैं लगातार बच्चो को guide करता रहता हूँ, तो एक guidance हम चाहते हैं कि हर बच्चे को मिले और free of cost मिले, त उसको जरूर join कर लेना, पूरी journey में आपको help करेगा, along with that उसके अंदर हम बहुत सारा material भी जो होता है, ATP Star Quota का, काफी अच्छा material है बच्चो, वो हम upload करते रहते हैं, तो उससे आप काफी high quality material आपको free of cost accessible हो जाता है, तो telegram का हिस्सा बच्चो जरूर बनिये, और देखिए यह जो journey होती है न, अभी से लेके end तक की, इसमें सही guidance ही अपने को आगे बढ़ाती रहती, तो कि बहुत बार इस journey में क्या होता है, we feel depressed, we feel down, लेकिन ऐसे टाइम में गुरू जो होते हैं आपके, जो सिक्षक होते हैं, वही आपको आगे आपके जो रस्ता है, मार दर्शन क कराते हैं, और आप next level पे पहुँच पाते हों बच्चो, तो guidance आपको बहुत ज़रूरी है, एक important information बच्चो मैं आपको देना चाहता हूँ, हमारा जो gladiator batch है, for GE main and advanced 2024, यह start हो रहा है, 10th of January से बच्चो, 10th January से batch start हो रहा है, इसमें complete class 11 as well as 12th कराये जाएगा, इस पूरे batch में पूरे डेड़ साल के लिए, यह मालीज है, doubt solving as well as personal guidance, guidance भी आपको मिलने वाली है, और सबसे खास बात है कि यह batch बहुत ही affordable हमने रखा है, only 6999 बच्चो, डेड़ साल का course है, only at this particular fee, यह आप समझ रहे हो, highest quality at the most affordable fee, ऐसा इंडिया में अब तक कभी भी नहीं हुआ है, कुछ courses ह जो बहुत सस्ते हैं, लेकिन वो normally उतने अच्छे नहीं है, वहाँ पर personal guidance अवेलेबल नहीं है, proper doubt solving अवेलेबल नहीं है, यहाँ आपको proper doubt solving as well as guidance मिलने वाली है, तो इस batch में आप जल्द ही enroll कर सकते हैं, इसका फायदा उठा सकते हैं, description में इसका link दिया हुआ है, सारी details बच रहे हैं, तो भी यह help करेगा, अगर आप properly इसी से पढ़ रहे हैं, इस batch से, तो भी आपके लिए sufficient रहेगा, यानि यह supplementary solution भी है, और full flesh solution भी आपके लिए available है, even if you take it only for the guidance, then also it would be great, तो description में link दिया हुआ है, वहाँ पे आप देख सकते हैं, या directly app या website से enroll भी कर सकते हैं, Let's move forward, देखिए बच्चो, अब बात करते हैं time management के बारे में, देखिए यहाँ पर अपने को पता होना बहुत बहुत ज़रूरी है, कि time management बहुत important key रहता है इस पुरी journey में, अब कुछ student ऐसे होते हैं, जो school going होते हैं, कुछ school नहीं जाते हैं, लेकिन main fund आई यह है कि अपने क Slavers completion timely करना होगा, तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो हमें कब तक अपना Slavers completion करना होगा, तो बच्चो, November end तक हमें अपना Slavers complete कर लेना चाहिए, क्योंकि हमें board exam की तयारी भी सासत करनी होती है, और board की तयारी करने में फिर हमें time लगता नहीं, क्योंकि January में exam आ जाता है तो हमें revision भी करना होता है, तो अपने को कोशिश करनी कि November end तक हमें Slavers complete करना है, अब November end तक Slavers complete करना है, तो time management करने के लिए, अगर आपकी coaching ने ठीक से plan किया है, कि आपको Slavers कब से कैसे कराना है, तो फिर आपको दिक्कत ही नहीं, आपको proper उसी को follow करना है, लेकिन याद आपकी coaching में इस तरह का plan बना होना चाहिए, कि आप school के साथ उसको manage कर पाओ, बहुत बार coaching में ऐसा होता है, कि school के साथ हम उसको manage ही नहीं कर पाते, school के साथ हमारे इतने lectures हो जाते है, कि भाया हमें self study का समय ही नहीं मिलता, इसलिए सही course चुनना बहुत जरूरी होता है बच् पुरा हो जाएगा, तो बच्चो time management के लिए coaching इसलिए बहुत सही होने चाहिए, जो आपकी सारी बातों को ध्यान रखे, अगर वहाँ पर आपको time management सही किया हुआ है, classes timely लगी हुई है, mock test schedule किये हुए है, सब कुछ timely है, तो आपको बस उसी को follow करना है बच्चो, अब हम बा करना है, यानि overthinking ना करते हुए, यह माली जीए, think less, do more is the key, अगर आप consistent रहोगे बच्चो, तो आगे यह माली जीए, that is the only key, क्योंकि अब खराब करने का scope नहीं है, अगर हमें advanced में अच्छा करना है, अच्छा फोड़ना है, अगर अभी भी हम गिरते रहेंगे, परिशान ह बहुत अच्छी रहेगी, अगर आप regularly meditation करते हैं, थोड़ा yoga करते हैं, तो ऐसे case में भी भारा focus पहले से improve होता है, बाकि again the key is think less, do more, अब जैसे कि मैं आपको सभी को बताया, कि slayvers completion आपको क्या करना है, आपको November end तक करना है, अब doubt ही आता है कि sir हमारा class 11 उतना अच्छा नह तो आप अराम से November end तक बढ़िया से class 12 कर सकते हो, अब बात यह है कि अगर class 11 wasted है, तो कैसे slayvers complete करोगे, backlog कैसे cover करोगे, वो सारी guidance मैं आपको इस particular session में देने वाला, बच्चो study material के अगर हम बात करें, तो आप सभी के लिए perfect study material कौन सा होता है, तो मैं आप सभी को बताता हू सबसे important study material अगर हम बात करें, तो coaching में जो आपको material मिलता है, अगर आपकी coaching में अच्छा material है, तो obviously पहली priority आपकी coaching का material होना चाहिए, along with practice के लिए हमारे पास previous year questions सबसे अच्छे होते हैं, coaching material के अलावा, PYQs is the best one, ठीक है, अगर coaching के material में questions काफी सारे हैं, तो बच्चो books को अ अच्छे question हमें तभी करने होते हैं, जब coaching का material सुफिशन नहीं है, या coaching काम ने कर लिया है, तब हमें वो करने चाहिए, तो coaching के साथ previous year questions जो होते हैं, बच्चो, वो सबसे important अस्तर शस्तर होते हैं, किसी भी student के लिए, along with teachers जो हैं different जंगा पे reference books को भी बताते हैं, reference books का मतलब ऐसी books जिनसे आप अपने theoretical part को improve कर सकते हो, याद रखिए, regular अगर आप काम करोगे, regular अगर आप question solve करोगे, तो उसमें quality matter करती है, simply questions solve करने से काम नहीं चलता, आप किस quality के questions करते हो, जैसे देखिए बहुत सारे student क्या करते हैं, जैसी to a tough question आता है, उसमें fail जाते हैं, और जल् आपकी फोडने की शमता, मचाने की शमता, कुछ कर गुजरने की शमता, उतनी ही भड़ जाएगी बच्चो, तो यहाँ पे coaching, PYQ, plus मैं बोलूगा कि कुछ reference books जो है, जो भी teachers आपके recommend करते हैं, जैसे organic chemistry में मैं खुद कुछ recommendation देता हूँ, chemistry में कुछ recommendation देता हूँ, physics में अल double के questions करेंगे, plus हमारे जो in-depth conceptual understanding होगी, theory की, दोनों चीज़ें बहुत-बहुत important होती है बच्चो, याद रखना, इस साल solutions से बचना, और doubts जादा पूछने से बचना, doubts तभी पूछिए, जब आपको real में आपको चाहिए, help चाहिए, तभी आपको doubts पूछने चाहिए सारा material हम लोग हमारे टेलीग्राम चैनल पे डालते रहते हैं बच्चो, तो आप टेलीग्राम चैनल को description में जाके जरूर जोइन कर लेना, वहाँ से आप इन material को download कर सकते हो, plus हमने वहाँ पे concept maps भी डाल दी हैं बच्चो, जिसमें पूरे chapter की summary भी एक साथ आप देख सकते हो वैसे तो मैं हमेशा advice करूँगा कि खुद के notes आपको बनाने चाहिए, nothing is better अगर आप खुद के notes रही बना सकते हो, तो खुद के notes is the best way, quota में हम लोग यही encourage करते हैं बच्चो, लेकिं still हमने concept maps दिये हैं जो बहुत सोच समझ के design किये गए हैं बच्चो, वहाँ से जाके आप completely free of cost डाउनलोड कर सकते हो, टेलिग्राम चैनल पे हमने bullseye content डाला हुआ है, इससे आगे चलते हैं, now the question is how to cover backlog, बैकलोग किस तरीके से हमें cover करना है, तो बच्चो मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि backlog को cover करने के लिए आप सभी को सबसे पहले करना है, must do class 11 chapters, यानि वो chapters आप सभी को जरूर cover करने हैं, और धंग से करने हैं, याद रखो सिर्फ one shot से काम नहीं चलेगा, इन chapters को धंग से करना पड़ेगा, वो chapters जिनकों करने के बाद 12 class में आपको दिक्कत नहीं आएगी, ये लगबग 15 chapters हैं, around 15 chapters अगर आप कर लेते हो, तभी आपको class 12 start करना चा हैं, जब आपका main syllabus चल रहा है, तो सबसे पहले must do class 11 chapters करोगे, बच्चों इसके अंदर भी मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे पहले इनको सीधा जेए advance तक ले जाने की कोशिश मत करिए, पहले simply J main level तक उनको कर लीजिए, यानि पूरा sheet, पूरी exercises, पूरा module जो आपको मिलता है, कोचिंग का सारा नहीं करोगे, आप simply J main के PYQ कर लीजिए, इतना capable बन जाएए कि J main level तक तो at least हो जाए, तो backlog कवर करने का सबसे important यही तरीका है, कई पर student क्या करते हैं, वो सारी DPP, सारा materials सब करना चाहते हैं, बेटा सब नहीं होगा एकदम से, time लगेगा उसमें, पहल सर्च करिए, must do class 11 chapters, ATP star, आपको मिल जाएगा, उसके लावा हमने telegram channel पे भी must do class 11 chapters का एक PDF डाला हुआ है, उसको आप देख सकते हो, वहाँ से भी आपको directly मिल जाएगे, कि वो chapters कौन कौन से हैं, बच्चो, ठीक है न, तो must do class 11 chapters जो है, यह आपको करने होगे, और पहले J main level त और फिर उसको advanced level तक लेकर जाओगे, backlog cover करने का यह सबसे fastest तरीका है, यह chapters और detail में करिएगा, यह नहीं कि यह chapters basic से करने की बात है, क्योंकि यह आपका foundation डिसाइड करेगा, अगर यह आपने जल्दी बाजी में कर लिया, one shot, one shot, कुछ-कुछ ऐसे किया, क्योंकि बहुत सारे आजका students भी YouTuber बन गएं बच्चो, ठीक है, तो students जो है, वो अपने हिसाब से कुछ जोकार बताते हैं, जो हो सकता, उनके लिए work किया है, पर सबके लिए work नहीं करता, तो इसलिए हमेशा experts की ही सलाले, इस पूरी journey में students पे निर्भर मत रहिएगा, बिल्कुल भी बच्चो, तो यहाँ पे backlog cover करने का ये बहुत ही important तरीका बच्चो, now the point is how to manage board exam, board exam किस तरीके से cover होगा, तो यहाँ देखो पहले तुम आप सभी को बताना चाहता हूँ, board exam के लिए सबसे important होता है answer writing, यहीं writing is the key, ठीक है, जितना लिख लिख कर देखोगे, देखो होता क्या है, JEE की preparation करते करते कई बार हम dummy schools में होते हैं, और बहुत बार हमें लिखने की practice छूट जाती है, और फिर board exam में हम फैल जाते हैं, क्योंकि आप जानते हो 75% वाला criteria या top 20 percentile वाला criteria जो है, वो तो लगना ही है, तो boards बहुत ही important होता है, तो boards को manage करने के लिए आपको regularly, खास तोर पे माल जाते हैं, जून जुलाई के आसपास अगर हम बात करने तो हमें particularly लिख लिख के practice करनी चाहिए, उसके लावा boards के full length mock test भी देने चाहिए बच्चो, अगर boards के आप full length mock test दोगे, तो ही आपको confidence आएगा नी, तो boards में एकदम से हम fail जाएंगे, प्लस मैं बोलना चाहता हूँ क स्कूल से आपका रिष्टा ठीक ठाक होना चाहिए बच्चो, बहुत पर हम स्कूल से क्या होता है कि relation अच्छा नहीं होता है, कई बड़मी स्कूल होता है खास तो हमारे practical में marks कम हो जाते, तो ध्यान रखो कि practical में marks कम आपके नहीं होने चाहिए, क्योंकि उससे directly आपका score का ध्यान रखना होगा, जो स्कूल में बच्चे जाते हैं उनका तो boards automatically cover हो जाएगा, लेकिन याद रखिए, it's all about writing more and more answers, आपका presentation जितना अच्छा रहेगा, boards में naturally आपके अच्छे marks आ जाएंगे, आप जानते हो कि boards में derivation वगरा भी आती है, तिसलिए हमें लिक लिक कर देख तो theoretical aspect हमारा NCRT वगरा हम read कर सकते हैं, जिससे हमारी boards की preparation भी बच्चो बहुत अच्छी हो जाएगी, साथ साथ JEE के लिए भी तयारी हमारी अच्छी रहेगी, बच्चो अब बात आती है दिमाग में कि boards के mock test तो आपको देने हैं, पर overall अगर हम mock test की बात करें, यानि JEE 2024 के उतना mock test, दो बच्चो योगी mock test जो है बहुत बच्चे डरते हैं, tension लेते हैं कि sir कैसे होगा, क्या होगा, मैं tension लेता हूँ बहुत, अरे बच्चे final जब real exam आएगा, तब क्या होगा फिर तेरे साथ अगर अभी से ऐसा हो रहा है, यहनि face your fear before it comes to you directly, on the face, ठीक है, तो पहले स का full form होता है, ATP online test series, जो इंडिया की biggest test series है, and most affordable test series है, for JE main and advanced, यह हम लेकर आएंगे, JE 2024 के लिए, तब आप उसका हिस्सा बनियेगा, बहुत ही affordable रहेगी, और यह बहुत ही relevant test series हम लोग बनाते हैं बच्चो, जिससे क्या होता है, यह मा लिजे question बहुत ही similar real exam में आ जाते हैं, तो जब AOTS है, तब आप उसका हिस्सा बन जाईएगा, उसमें enroll कर लीजेगा, और, you know, be the part of one of the biggest test series of India, of nation for JE 2024, right, तो mock test लेकिन अभी से देना शुरू कर दीजे, प्लस उसके अलावा, आप सभी सबसे important बात है, सिर्फ theory पढ़ने से काम नहीं चलेगा, practice lots and lots of questions, right, practice करिए ब सकते हो, वहाँ पे एक feature है, completely free of cost है, बच्चो, जिसको बोलते है, custom practice, वहाँ पे आप अपने test खुद से design कर सकते हो, तो उसका फायदा उठा सकते हो, जिससे आपकी अभी भी time bound practice है, यानि limited summer में questions करने की habit रहेगी, बच्चो, है ना, तो यहाँ पे आप सभी समझ चुके हो कि mock test आपको जितना दोगे, उतना ही आपका confidence बढ़ेगा, क्योंकि mock test सरफ देने से भी काम नहीं चलता, आपको mock test के साथ बच्चो, उनको analyze भी करना पड़ता है, इससे आपको पता लगता है, कि आप देश भर में कहां stand करते हो, देखो, याद रखीए, एक बात हमेशा कही जाती है कि treat each mock test like the real exam and real exam like the last mock test, ठीक है, तो real exam एक तरस आपका last mock test है, और हर mock test आपका real exam की तरह उसको treat करो, test को analyze करो, और improvement करते हो, पच्चो एक बात बताओ, अगर आप mock test में अच्छा कर रहे हो लगातार, तो final exam में भी अच्छा करोगे कि नहीं करोगे, आप ही बताओ, क final exam में भी आप अच्छा कर पाओगे, अगर आप mock test में अच्छा करोगे, जो भी हम तयारी करेंगे, जो भी हम theory cover करेंगे, practice करेंगे, वो सभी के सभी चीज़े हमारी तभी set बैठेंगी बच्चो, जब हम mock test में फिर अच्छा perform करेंगे, उसका फायदा ही यही है, तो यानि time bound practice and mock test देना बहुत बहुत ज़रूरी होता है, अब बात आती है, revision and short notes के बारे में, आईए बात करते हैं, revision and short notes, देगे बच्चे, अगर हम revision की बात करें, तो बहुत बार हम क्या करते हैं, आगे बढ़ते जाते हैं और revision नहीं करते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, एक chapter को धंग से पढ़ लेने के बाद, धंग से question solve कर लेने के बाद, हम उसको भूलना शुरू करते हैं, भूलने लग जाते हैं, तो class notes जो हम बनाते हैं, उससे revision करने का कई बार हमें time नहीं लगता है, क्योंकि वो lengthy भी होते हैं, तो आप सभी को मैं एक रस्ता बताता हूँ, कि मैं बता भी रखा है, short notes किस तरीके से बनाने चाहिए, जिसमें key points and summary उस chapter की लिनी होती है, जब आप लिक लिक कर देखोगे, तो theory का revision करते हूए, बोर नहीं होगे, पहली चीज तो यह है, नितो ऐसे देखते रहते हैं, पन्ने पलटते पलटते हैं, सबसे आदा, क्या आता अपने को नीद आ जाती है भाई, तो नीद से बचने के लिए और ढंक से effective revision करने के लिए short notes बनाओ, दूसरा mock test से पहले short notes आपके बहुत ही बढ़िया साथ ही होंगे, ठीक है, यह आपको, यह माली जी आगे बढ़ाएंगे, जब भी mock test आएगा, उससे पहले, खट से revise कर प notes, तो जब भी मौका मिले, चोका मारा हो, नी, तो क्या होता है, revision का हम मौरत निकालती रहते हैं, और वो शुब मौरत कभी भी नहीं आता है, ठीक है बच्चो, तो शुब मौरत आना बहुत बहुत जरूरी है, जिसमें आप सभी को क्या करना होगा, revision के साथ, revision के लिए short notes ब तो इन बातों का आप ध्यान रखेंगे, another point is, इस पूरे process में overall without distraction रहना और सही mindset रहना बहुत बहुत जरूरी होता है बच्चो, है ना, अब ये सही mindset रहने के लिए मैं आपको clearly बोलूँगा, आपके लिए एक सही गुरू, इनकी बातों को आप सही में follow करते हो, सही में completely free of cost आपके लिए available है, उस facility का सभी students को फायदा उठाना चाहिए, तो description में link दिया हुआ है, उसका हिस्सा बने, दूसरा, सही mindset होने के लिए आप सभी का physical fitness बहुत जरूरी है बच्चो, इसको बहुत ही हम light लेतें कई बार की fitness तो क्या ही है, अरे बेटा, अगर आप fit रहोग तो hit रहोगे, है ना, आपका motivation रहेगा, energy रहेगी, सारा दिन कुछ करने का मन करेगा, ठीक है, पढ़ाई करने का मन करेगा, focus रहेगा, दूसरा, आप सभी high energy vibrations में रहिए, यानि toxicity से, unnecessary discussion से, ऐसी किसी भी चीज़ से, जिसका moral डाउन होता है, motivation डाउन होता है, आप उससे दू कोई भी चीज़ जो आपको कमजोर बनाती है, उसको poison की तरह बच्चो reject कर दीजिए, right, properly उन्हों नहीं यह बोला था, anything which makes you physically, mentally, emotionally, weak, किसी भी तरीके से अगर आपको weak मनाती है, reject it as a poison बच्चो, है ना, तो यह बहुत ही strong बात है, इस बात का ध्यान रखिएगा, तो आपको गुरू जो होंगे, जो guidance मिलेगी, वही सब आपको बना भी सकती है, और बिगाड भी सकती है, make sure कि आपका environment सही जरूर हो, तक इस पूरी journey में आप focus रह सके बच्चो, है ना, लेकिन इस पूरी journey में सही companion होना बहुत जरूरी है, इसलिए मैंने बोला है, कि आपकी preparation को next level पर और boards की तयारी कर रहे हैं, school जा रहे हैं, हर तरह के student के लिए ये gladiator badge game changing हो सकता है, description में इसकी सारी detail दीवी है बच्चो, इसका help आप जरूर ले सकते हो, right, now environment maintain करने के लिए एक important बात में बताना चाहता हूँ कि आपकी जो study table है, उस study table के आसपास atmosphere आपका बहुत ही amazing होना च वहाँ पर आप motivational quotes लगा सकते हैं, different ideas की pictures लगा सकते हैं, जहां आप जाना चाहते हो, उसकी picture लगा सकते हो, आप अपने gurus जो हैं, उनकी pictures लगा सकते हो, जो आपको motivate करते हैं guys, तो जहां जहां से आपको positivity मिलती है, अपना aura वहीं पे बनाएए, दूसरा negative energy को, negative चीज़ों को reject कर दीजिए, ignore करना सीखिए, हर चीज में reaction नहीं करते, जब हम ये teenager होते हैं तो teenager में हम हर चीज में react करते हैं बहुत जादा, हर चीज में मिले को ऐसा क्यों बोला, ये क्यों हुआ, बच्चो इस समय पे हमें reaction कम रखना है, हमने अपने energy जो है, वो क्या करनी है, conserve रखनी है ताकि सारी की सारी energy को हम सही focus लगा सकें और हमारी जो dream IITs हैं बच्चो वो achieve कर सकें, अच्छा देखते हैं कौन-कौन student यहां तक आये हैं, जो बच्चे यहां तक अभी तक present हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, वो real ATPN से, real fighters हैं बच्चो, वो J2024 में मचाने वाले हैं, त जरूर बताईए, यह वीडियो पसंद आया है, आपको session पसंद आया है, तो like जरूर करिए and telegram channel का हिस्सा अभी के भी बन जाईए, description में लिंक दिया हुआ है बच्चो, चलो फिर मिलते हैं next session में, bye bye, take care guys and keep preparing well, love you all.